Hey guys welcome back to our channel. आज हम बात कर रहे हैं ऐसी पांच SUV के बारे में जो कि अंडर टेन लाख बिकने वाली सबसे अच्छी गाड़ियां रही है और इन गाड़ी में ऐसे ऐसे फीचर आते हैं कि अंडर टेन लाख इन गाड़ी को सबसे ज़्यादा बिकने वाली गाड़ियां बनाती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हमारी लिस्ट की पहली गाड़ी है Mahindra की एक्स यू वी थ्री हंड्रेड, जो कि इस साल की सबसे ज़्यादा बिकने वाली गाड़ियों की टॉप लिस्ट में रही है। इस गाड़ी में भी आपको कई सारे फीचर देखने को मिलते हैं। इस गाड़ी में आपको 1.2 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन आता है एंड 1.5 लीटर का डीजल इंजन भी आता है, जो कि डीजल इंजन में ये गाड़ी आपको 20 के एम पी एल की माइलेज दे देती है और पेट्रोल इंजन में ये गाड़ी आपको 17 टू 16 के एम पी एल की माइलेज जो कि हाईवे पे देती है एंड सिटी में आपको डीजल की माइलेज 15 टू 16 के M P L and petrol की माइलेज आपको 12 टू 13 के एम पी एल देखने को मिल जाती है। इस गाड़ी की जो सबसे अच्छी बात है वो इस गाड़ी की रोड प्रेजेंस, जो इस गाड़ी में बैठ के फील आता है और ये गाड़ी जो रोड प्रेजेंस के साथ चलती है वो इस गाड़ी को बहुत ही तगड़ा बनाती है। इस गाड़ी में आपको 259 लीटर्स का बूट स्पेस देखने को मिल जाता है। हमारी लिस्ट की नेक्स्ट गाड़ी है Maruti सुजुकी की विटारा ब्रेजा। ये गाड़ी भी इस साल की सबसे ज़्यादा बिकने वाली गाड़ियों की लिस्ट में रही है। इस गाड़ी में आपको 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन देखने को मिल जाता है। इस गाड़ी में डीजल नहीं मिलता है, जो कि इस गाड़ी के लिए थोड़ा सा डाउन साइड है, जो कि इस गाड़ी में आपको 18 टू 19 के एम पी एल की माइलेज दे देता है पेट्रोल इंजन हाईवे पे एंड सिटी में आपको 15 टू 16 के एम पी एल की माइलेज आपको सिटी में दे देगा, जो कि काफ़ी बढ़िया माइलेज है इस गाड़ी के हिसाब से एंड इस गाड़ी का रोड प्रेजेंस इस गाड़ी को बहुत ही तगड़ा बनाता है। हमारी लिस्ट की नेक्स्ट गाड़ी है Hyundai की वेन्यू। इस गाड़ी ने भी टॉप सेलिंग लिस्ट में अपनी जगह बनाई है, जो कि इस गाड़ी में आपको 1.5 लीटर का डीजल इंजन एंड 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन देखने को मिल जाता है, जो कि इसकी डीजल वेरिएंट की माइलेज आपको 22 टू 23 के एम पी एल की आपको हाईवे पे दे देंगी ये गाड़ी एंड आपको 18 टू 19 के एम पी एल की आपको सिटी में मिल जाएंगी। इस गाड़ी के पेट्रोल इंजन की माइलेज की बात करें तो 18 टू 19 के एम पी एल आपको हाईवे पे एंड 14 टू 15 के एम पी एल आपको सिटी में देखने को मिल जाएंगी। ये गाड़ी भी वन ऑफ द बेस्ट गाड़ी है 10 लाख के अंदर, जो कि इतने तगड़े तगड़े फीचर, इतने तगड़े प्राइस पॉइंट पे देता है, जो कि इस गाड़ी को बहुत तगड़ा बनाती है। लिस्ट की नेक्स्ट गाड़ी है TATA नेक्सॉन। इस गाड़ी ने ग्लोबल एनकैप रेटिंग में 5 स्टार की रेटिंग दर्ज की है, जो कि इस गाड़ी की सेफ्टी को बहुत इन्हेंस करता है। ये गाड़ी 1.2 लीटर के टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन के साथ आती है एंड 1.5 लीटर का टर्बोचार्ज डीजल इंजन के साथ भी आती है, जो कि इस गाड़ी के डीजल इंजन की माइलेज की बात करें तो आपको 21 टू 22 के एम पी एल की माइलेज आपको हाईवे पे देखने को मिल जाएंगी एंड 16 टू 17 के एम के माइलेज आपको सिटी में देखने को मिल जाएंगी डीजल इंजन में। एंड पेट्रोल इंजन में आपको 17 टू 18 के एम की माइलेज हाईवे पे एंड 13 टू 14 के एम की माइलेज आपको सिटी में, जो कि काफ़ी अच्छी माइलेज है इस गाड़ी के हिसाब से और इस गाड़ी के रोड प्रेजेंस के हिसाब से। लिस्ट की नेक्स्ट गाड़ी है TATA पंच। इस गाड़ी को ग्लोबल एनकैप रेटिंग में फाइव स्टार की रेटिंग दी गई है, जो कि इस गाड़ी को बहुत सेफ बनाता है। इस गाड़ी में आपको 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन देखने को मिल जाता है, जो कि 18 टू 19 के एम की माइलेज आपको हाईवे पे एंड 13 टू 14 के एम के माइलेज आपको सिटी में दे देगा। इस गाड़ी में आपको 187 mm की ग्राउंड क्लियरेंस के साथ आती है, जो कि ऑफरोडिंग के लिए थोड़ी बहुत ठीक ठाक है। इस गाड़ी में 366 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है। अगर आप इन पांच SUV में से कोई भी SUV लेते हो तो आप कभी पछताओगे नहीं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करना ना भूलें, कोई भी क्वेरी रहे तो।